अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तो कैसे हैं मेरे प्यारे भाइयों, खैरियत से हैं आप लोग। अभी इस वीडियो में बात करेंगे सऊदी अरब की ज़रूरी अपडेट, बहुत सारी न्यूज़ है तो वीडियो में इन तक बने रहिए। अगर चैनल बनाए तो सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को फेसबुक पे देख रहे हो तो वीडियो को शेयर कर दीजिए, ताकि पेज लाइक कर दीजिए, और यूट्यूब पे देख रहे हो तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। कुछ पूछना तो कमेंट कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में अपडेट बताने से पहले मैं बोलना चाहूँगी, कल मैंने कोई वीडियो अपलोड नहीं किया था क्योंकि कल आपने देखा था कि हमारे मम्मी पापा की वीडियो मैंने शेयर की थी Jawaid Vlogs वाले चैनल पर और इस वाले चैनल पर, क्योंकि आप लोगों का प्यार है और आप लोगों की सपोर्ट की वजह से ही हम यहाँ पर अभी आपके साथ में ये सारी न्यूज़ वगैरह शेयर करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो बहुत बहुत शुक्रिया जितने जितने भी भाइयों ने कमेंट वगैरह किया था, तो आप लोगों का दिल से शुक्रिया। बाकी अम्मी पापा ने भी आप लोगों को thanks बोला था, तो गार्जियन का thanks आप लोगों तक पहुँचाना था, इसलिए वो वीडियो मैंने इस चैनल पर भी अपलोड किया था। समझ रहे हैं, आप लोगों का प्यार है तो इसके लिए तो भाई शेयर करना बनता है। मैंने कहा भी था आप लोगों की चार लाख का सेलिब्रेशन होगा तो हम आपको इस चैनल पर शेयर करेंगे, तो बहुत बहुत शुक्रिया। तो सबसे पहले न्यूज़ जानते हैं, सऊदी अरब आने वाले कोई भी अगर उमरा करने वाले, हज करने वाले सऊदी अरब आ रहे हैं, एग्जाम्पल इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश से अगर कोई भी अगर आ रहे हैं तो आपको पता है कि ऑनलाइन एम ओ एच की वेबसाइट का फॉर्म भरना पड़ता था। तो आपको मैं यहाँ पर saudi news की फ़ोटो सब शेयर कर रहा हूँ, ट्वीट आप देख सकते हैं। तो अब ऑनलाइन फॉर्म एम ओ एच की वेबसाइट पर रजिस्टर करना ज़रूरी नहीं है जो लोग Umarah Hajj करने के लिए आ रहे हैं, लेकिन जो लोग नॉर्मल आदमी काम करने के लिए आ रहे हैं सऊदी अरब के अंदर, वो अभी भी फॉर्म फिलअप करेंगे ऑनलाइन रजिस्टर वाला, ताकि गवर्नमेंट को पता रहे कि आपने कौन सी दवा लगाई है। ऐसा ना हो कि आप कन्फ्यूज़न में आने के टाइम पर ऑनलाइन फॉर्म रजिस्टर ना कीजिए, क्योंकि ये सिर्फ उमरा और हज वालों के लिए है, इंटरनेशनल कहीं से भी आ रहे हैं उनके लिए, उनको भरना ज़रूरी नहीं है। जो काम करने आ रहे हैं उनको भरना ज़रूरी है, ये ध्यान रखिएगा। बाकी पीसीआर टेस्ट की ज़रूरत नहीं है, सऊदी में कोई क्वारंटाइन नहीं हो रहा, ये आपको मैं स्क्रीनशॉट भेज, आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं शेयर कर रहा हूँ। अगली अपडेट है Tawakkalna को लेकर के। जैसा कि पता है कि अभी सऊदी अरब में आप हैं और आप दुकान में जाते हैं सामान लाने, मॉल में, रेस्टोरेंट में, किसी भी दुकान में जाते हैं तो Tawakkalna की हंड्रेड परसेंट ज़रूरी है। Tawakkalna के बगैर आपकी एंट्री नहीं होती। और आप उमरा करने जाना चाहते हैं तो परमिट लेना या हज करना तो परमिट लेना है, आपको अपॉइंटमेंट पहले लेना पड़ेगा अल्हम्दुलिल्लाह। और जो भी लोग मक्का में नमाज़ वगैरह पढ़ना चाहते हैं तो उनके लिए Tawakkalna ज़रूरी है या नहीं है, तो ये इन्होंने एक नया नियम लागू किया है कि अब Tawakkalna की कोई ज़रूरत नहीं है। मक्का और मदीना में Tawakkalna चेक नहीं होगा, इम्यून है नहीं है अब कोई ज़रूरत नहीं। लेकिन पाँच साल की उम्र के बच्चे, कम से कम पाँच साल एज होना चाहिए, पाँच छः सात आठ नौ, वो बच्चे को आप लेकर के जा सकते हैं मक्का हरम शरीफ में अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी अगली अपडेट हम आपको शेयर करेंगे, ध्यान ध्यान दीजिएगा। बहुत सारे लोग इस टाइम पे रमज़ान में, मैं उर्दू न्यूज़ की फ़ोटो शेयर कर रहा हूँ, रमज़ान में आप लोग उमरा प्लानिंग कर रहे हैं आने के लिए, हज करने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह, तो प्लानिंग कर लीजिए क्योंकि इस साल बहुत बड़े तादाद में उमरा और हज होगा। जी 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 बिल्कुल। तो आज था जुमा, तो आपको मैं एक फोटो, आपको मैं यहाँ पे फ़ोटो शेयर कर रहा हूँ, यहाँ पे आप फ़ोटो देखिए। पहली बार दो साल के बाद अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, दो साल के बाद पहली बार बिना मास्क के इतनी भीड़ जो कि नॉर्मल टाइम पर हुआ करता था सऊदी अरब के अंदर मक्का में, माशाअल्लाह वो दिन वापस आ गए। आपके सामने फ़ोटो आप देख सकते हो, एक कमेंट कीजिएगा। और आप लोगों ने नमाज़ पढ़ी है यहाँ मक्का में आज, तो माशाअल्लाह कमेंट कीजिएगा। और क्या माहौल था थोड़ा कमेंट कीजिएगा, ज़्यादा अच्छा होगा। या मुझे आप लाइव बात कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर जुड़ करके, ताकि मैं आपसे बातचीत कर सकूँ अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, इंस्टाग्राम का आईडी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगली अपडेट, जैसा कि आपको पता है कि कल से ही स्कूल बंद हो गया होगा, आज ग्यारह तारीख मैं बना रहा हूँ वीडियो, तो दस दिन के लिए स्कूल बंद हुआ है इस टाइम पर। आपको पता है बच्चों लोगों का स्कूल बंद हो गया है दस दिन के लिए और छुट्टी हो चुका है बहुत सारे जगह से, मतलब स्कूल का छोटा बड़ा जो भी है, बाकी कुछ खुले हुए हैं वो भी बंद हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा अलग बोलना चाहूँगा, कोई भी भाई इस टाइम पे घर आ रहे हैं तो यार कोई कफ़ील से लड़ाई वड़ाई मत करना यार, कोई कफ़ील से बुरा भला लड़ाई करके सऊदी से आ जाते हैं। यहाँ पे आने के बाद, यहाँ पे आने के बाद मैं आपको बताऊँ, यहाँ पे आने के बाद आपको फ़ील होता है कि यार हम लड़ लिए हैं, झगड़ लिए हैं, जाना तो उसी कफ़ील के पास है ना। तो लड़ झगड़ के सऊदी अरब से मत आओ, आराम से खुश होकर के आओ जैसा भी है, ठीक है। छुट्टी तो दे ही देते हैं, रमज़ान का टाइम है, ध्यान रखिएगा इस बात का। और अगला अपडेट सऊदी गजट की फ़ोटो मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। तो सऊदी में आपको रियाद के अंदर में जो पेट्रोलियम है, रियाद के ऑयल रिफाइनरी में ड्रोन अटैक किया गया और इसमें कुछ जगहों पर आग लग गया। इससे कुछ मतलब नुकसान तो नहीं हुआ, लेकिन आपको पता है कि ये जो ईरान की तरफ से किया गया था, तो देख लो भाई ईरान और हौथी तो मिल कर के भाई एनी टाइम ड्रोन छोड़ते रहते सऊदी अरब के अंदर में, तो इससे कोई ख़तरा वाली कोई बात नहीं है। बट ये है कि आपको पता है कि अभी इस टाइम पे वार चल रहा है, तो मैं वार पर ज़्यादा बात नहीं करूँगा, क्योंकि वार पे बात करने से ये चैनल डिलीट हो जाएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी कह रहा हूँ, इसलिए मैं वीडियो नहीं बना रहा हूँ वार के ऊपर। बट जो है सो अलग बात है, वो अलग बात है। तो अगली अपडेट जानते हैं। आज सऊदी अरब में <laughs> तेल का दाम भी बढ़ गया, आपको मैं फ़ोटो शेयर कर रहा हूँ। गैसोलीन मतलब इक्यानवे पेट्रोल का दो रियाल अट्ठारह पैसे हो गया है, पचानवे का दो रियाल तैंतीस पैसा हो गया है, डीजल बावन पैसे हो गया है यहाँ पर, ठीक है। तो देखो पेट्रोल का दाम भी बढ़ रहा है। और कोरोना की रिपोर्ट तो मैं आपको शेयर करता ही हूँ, तो अभी को आज कोई कोरोना की रिपोर्ट आई नहीं है। इंडिया में भी आप समझ लो कोरोना है ही नहीं फिलहाल, तो अभी जैसा चल रहा है सऊदी में भी अब है ही नहीं, बात ख़त्म करो कोरोना की। तो रियाल रेट हमारे बहुत सारे भाई कमेंट करते हैं तो रियाल रेट बता दिया करो। तो देखो रियाल रेट अभी जो है इंडिया का रेट बहुत अच्छा चल रहा है, बीस रुपये चौवालीस पैसे के आसपास रेट चलता है। अगर आप बैंक टू बैंक भेजते हो, वेस्टर्न यूनियन से भेजेंगे तो आपको दस बीस पैसा कम मिलता है, बैंक टू बैंक भेजेंगे तो रियाल रेट आपका अच्छा मिल जाता है, ठीक है। इसी तरह से बांग्लादेश का भी बाईस रुपये मिल जाता है। देखो पाकिस्तान का तो फोर्टी सेवन लगभग अड़तालीस रुपये हो जा रहा है, देख रहे हो।
तो रियाल रेट भी ठीक ठाक है। अभी आप पैसा भेजना चाहते हो तो भेज सकते हो, अभी दाम अच्छा मिलेगा, ठीक है। यही सब टाइम है पैसा भेजने का। देखो कहाँ मैं 2014 में गया था तो उस टाइम में तेरह चौदह रुपये थे एक रियाल के, और आज देखो बीस से ऊपर हो गया। सोच लो हमारे देश, हमारा देश गरीब हो गया यार सच में। इसलिए रेट, रियाल रेट जो है आप देख रहे हो, रेट हाई हो गया, हर चीज़ महंगा है यहाँ पर, सब कुछ महंगा हो गया है इस वजह से। अगली लास्ट अपडेट मैं आपको यहाँ पे शेयर कर रहा हूँ। ये आप देखिए, ये फ़ोटो देख रहे हैं आप, इसमें लिखा हुआ है कि jawazat की तरफ से आप exit लेना चाहते हैं, jawazat से आप exit लेना चाहते हैं, फाइनल exit मतलब हमें खुरूज लगाकर घर जाना है। ध्यान रखिएगा, हमारे नाम पर मोबाइल है, सिम है, गाड़ी है, कोई भी सामान है, लोन है, या घर का लोन है या गाड़ी का लोन है, कुछ भी है, किसी का पैसा बकाया है जो इकामा पर, इकामा से जुड़ा हुआ है, तो आपका exit नहीं लगेगा। सबसे पहले ये लोन क्लियर कीजिए, बिल क्लियर कीजिए, और गाड़ी पर जो आपका नाम चढ़ा है वो हटवाइए jawazat से, तो ही आपका exit लगेगा। कई लोग सोचते हैं कि हम मोबाइल लेकर घर चले जाते हैं छुट्टी में, मोबाइल लेकर आप आ जाइए सऊदी अरब से दो चार पाँच हज़ार, मान लो एक आईफोन कोई ख़रीदता है सऊदी अरब के अंदर में, आईफोन लेके इंडिया आ गया और यहाँ आने के बाद तीन साल बैन हो गया, छुट्टी में आया था, तो आपका मोबाइल का पैसा पे नहीं किए हो उधर, एक ही किस्त भरे, दो किस्त भरे, मोबाइल लेके यहाँ आ गए, तीन साल बैन हो गए, तीन साल के बाद दोबारा जो आप सऊदी अरब जाओगे, नया वीज़ा तो आपका लग जाएगा। जैसे आप वहाँ पहुँचोगे ना तो फिंगरप्रिंट फिर जिंदाबाद, फिंगरप्रिंट आपका ऑलरेडी है, वहाँ जाते ही फिर आपका जो पैसा बकाया है वो पढ़ना पड़ेगा आपको। हालांकि पैसा आपका उतना ही रहेगा लेकिन बढ़ेगा नहीं, ये कोई नहीं टैक्स वैक्स लग जाएगा, कुछ भी आपका ब्याज व्याज लगा, ऐसा कुछ नहीं है, पैसा आपको पे करना पड़ेगा, समझ रहे हो। छुट्टी में आदमी आने में बहुत सारे लोग आ करके ऐसे कर देते हैं, और कई सारे लोग तो मोबाइल का बिल, एस का बिल भरते नहीं हैं, छुट्टी में आते हैं, यहाँ आने के बाद बोलते हैं भाई मेरे पर इतना कर्जा चढ़ गया था। जब आप यहाँ से दोबारा काम कराओगे तो बड़ी मुश्किल होती है काम कराने की, क्योंकि आप पर पहले से बकाया सऊदी अरब का। तो ऐसा मत क्या कीजिए यार। और मैं वीपीएन पे कल वीडियो बनाऊंगा आप लोगों के लिए, ठीक है, इंशाल्लाह कल दोपहर में अपलोड करूंगा वीपीएन के लिए, क्योंकि कुछ चीज़ें हैं जो आपको बताना चाहूँगा। अब, अब जो है, क्योंकि अब आपको पता है कि सोशल मीडिया बहुत पावरफुल हो चुका है और इस टाइम पर इन सऊदी अरब के अंदर में आपको पता है कि Tawakkalna रेगुलर वर्क कर रहा है, तो कुछ चीज़ें हैं जो आपको शेयर करनी ज़रूरी है। चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा। और हाँ, और क्या बोल रहा था, हाँ, वीज़ा वगैरह जो अपडेट्स आ रही है मेरे पास में कि रिक्वायरमेंट वगैरह का, तो बहुत सारे ऑफिसेस हैं, अच्छी अच्छी वांट निकली है दुबई का, यूएई का और सऊदी का, तो मैं आपको वीडियो में बना करके बताता हूँ इंशाल्लाह, ठीक है। चैनल पर सब्सक्राइब करना, लाइक कर देना, वीडियो शेयर कर देना, कुछ पूछना तो कमेंट कर देना यार, दो में याद रखना, अपना ख्याल रखना। वीडियो को शेयर कर दीजिए यार फेसबुक पे, नहीं करते शेयर आप, नहीं करते शेयर, आ गए ना मेरी वीडियो देख के, सऊदी अरब पहुँच गए ना, काम कर रहे हो ना, भूल गए, हाँ पता भूल गए। अल्लाह हाफिज़।